हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने स्टडी चैनल अध्ययन वे टू सक्सेस में। और आज हम हैं अपने बायोलॉजी के पार्ट थ्री के साथ। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपने पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो उनको आप जाके ऊपर आई बटन या डिस्क्रिप्शन लिंक में जाके देख सकते हैं। वहाँ से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम लिंक से, साथ में वेबसाइट से भी जुड़ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के बायोलॉजी पार्ट थर्ड के हम क्वेश्चंस। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है, पांडा भी उसी कुल का सदस्य है जिसका या जिसकी है। ऑप्शंस हैं कुत्ता, बिल्ली, भालू या खरगोश। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भालू। भालू जिस कुल का सदस्य है उसी कुल का सदस्य पांडा भी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? ऑप्शंस है मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, ऑर्थोपोडा या मत्स्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इकाइनोडर्मेटा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मनुष्य के शरीर में एक्सक्यूज मी नाइट्रोजनी अपशिष्ट कौन सा होता है? ऑप्शंस हैं यूरिया, अमोनिया, अमोनियम नाइट्रेट या यूरिक अम्ल। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए यूरिया। मनुष्य का उत्सर्जी तत्व है यूरिया। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मैमथ पूर्वज हैं। ऑप्शंस हैं आदि मानव, घोड़े का, हाथी का या कुत्ते का। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी और सॉरी ऑप्शन सी हाथी का। हाथी का मैमथ पूर्वज है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप है। ऑप्शंस हैं चेन वाइपर, किंग कोबरा, करेत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी किंग कोबरा। ये घोंसला बनाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है। ऑप्शंस हैं सेरिबलम, हाइपोथैलेमस, सेरिब्रम या स्पाइनल कॉर्ड। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सेरिब्रम। ये ये बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। राइनो वायरस की वजह बनता है। ऑप्शंस हैं आम जुकाम, सिर दर्द, कफ या घुटनों में दर्द। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आम जुकाम। ये राइनो वायरस की वजह बनता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। जीवन संघर्ष और योग्यतम की उत्तरजीविता का संबंध है। इसके ऑप्शंस हैं लैमार्कवाद से, ओपेरिनवाद से, मेंडलवाद से या डार्विनवाद से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी डार्विनवाद से।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है सोमेस्टोस्टेनिन के कारण, ग्लूकोइगन के कारण, गैस्ट्रिन के कारण या इंसुलिन के कारण? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, इंसुलिन के कारण। इससे ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित होती है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। जीवों में आनुवांशिक विभिन्नताओं का मूल स्रोत होता है। ऑप्शंस हैं हार्मोन्स का प्रभाव, प्राकृतिक चयन का प्रभाव, उत्परिवर्तन या लैंगिक जयन, लैंगिक जनन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, उत्परिवर्तन। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसे स्टार क्वीन नेबुला के रूप में भी जाना जाता है? इसके ऑप्शंस हैं मैसियर सोलह, मैसियर पाँच, एन जी सी तीन तीन सात दो, एन सी जी तीन दो नौ तीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, मैसियर सिक्सटीन। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैव विविधता सॉरी जैव विकास के संदर्भ में सांपों के सांपों में अंगों का लोप होने के को स्पष्ट किया जाता है। ऑप्शंस हैं अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से, दूसरा ऑप्शन है बिलों में रहने के प्रति अनुकूलन से, प्राकृतिक चयन से या उपार्जित लक्षणों की वंशागति से। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कितना कुल ऑक्सीजन और रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शंस हैं बीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत, पिछहत्तर प्रतिशत या पैंतीस प्रतिशत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, बीस प्रतिशत। इतना रक्त का इस्तेमाल शरीर में मस्तिष्क द्वारा किया जाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? ऑप्शंस हैं पटेला, स्टेपीज, टिबिया, ह्यूमरस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, स्टेपीज, यह हड्डी जो कान के अंदर पाई जाती है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवाश्मों का अध्ययन होता है। ऑप्शंस हैं पेलियोन्टोलॉजी, इकोलॉजी, इथोलॉजी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, पेलियोन्टोलॉजी। इसमें जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
उद्विकास के सबसे अधिक ठोस प्रमाण किससे मिलते हैं? ऑप्शंस हैं जीवाश्मों से, अवशेषी अंगों से, तुलनात्मक संरचना से या इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जीवाश्मों से। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से कौन गैसों के प्रसरण का एक उदाहरण है? ऑप्शंस हैं खाने की सुगंध, अगरबत्ती की खुशबू, इत्र की महक या उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ये गैसों के प्रसरण का सबसे अच्छे उदाहरण है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। स्तनियों के भ्रूणीय विकास में हृदय का क्रमिक विकास होता है। हृदय पहले मछलियों के हृदय की भांति द्विधिवेशमी, फिर उभयचरों के हृदय की भांति त्रिवेशमी तथा अंत में चौवेशमी हो जाता है। यह तथ्य किस परिकल्पना से संबंधित है? ऑप्शंस हैं मेंडेलियन सिद्धांत, ऑप्शन बी हार्डी वीनबर्ग के नियम, बायोजेनेटिक के नियम या लेमार्क के सिद्धांत। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बायोजेनेटिक के नियम। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से कौन महामारी और स्थानिक एपिडेमिक और एंडेमिक दोनों प्रकार की बीमारी है? ऑप्शन है टाइफाइड, हैजा, पोलियो या खसरा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी हैजा। यह महामारी स्थानिक। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से किसमें अधिक ताप है? बर्फ, उबलता हुआ पानी, भाप या ऊपर के सभी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भाप में, इसमें सबसे अधिक तापमान होता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? ऑप्शंस हैं किण्वन, विसरण, दहन या प्रकाश संश्लेषण। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विसरण। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है? ऑप्शंस हैं गिबन, ऑरेंज, उटैन, लंगूर या गोरिल्ला। इसका सही उत्तर है लंगूर। लंगूर एक कपि नहीं है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? ऑप्शंस हैं विघटन, दहन, परिवर्तन या संश्लेषण। इसका सही उत्तर है विघटन।
अगला प्रश्न देखते हैं। प्राकृतिक चयन के बारे में हमारी आधुनिक समझ के अनुसार योग्यतम सदस्य वे हैं। ऑप्शंस हैं जो जिनमें वातावरण के अनुसार अनुकूलन की सबसे अधिक क्षमता होती है, जो बहुत सी संतानें उत्पन्न करते हैं परंतु कुछ ही संतानें लैंगिक परिपक्वता तक जीवित रहती हैं। ऑप्शन सी, जिनमें विशिष्ट वातावरणीय दशाओं का सामना करने की अधिकतम क्षमता होती है, या फिर जिनके वंशजों की संख्या अधिकतम होती है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, जिनमें वातावरण के अनुसार अनुकूलन की सबसे अधिक क्षमता होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय वन्य जीवन के संदर्भ में उड्डयन वल्कुल निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शंस हैं चमगादड़, गिद्ध, बलाक या चील। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चमगादड़। अगले प्रश्न में चलते हैं। खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? ऑप्शंस हैं ग्लूकोज, स्टार्च, सुक्रोज या प्रोटीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सुक्रोज। अगले प्रश्न पे चलते हैं। उत्परिवर्तनवाद का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शंस हैं डार्विन, लैमार्क, वेलेस या डीव्रीज ने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी डीव्रीज ने उत्परिवर्तनवाद का प्रतिपादन किया था। अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का आइसोटोप है? ऑप्शंस हैं प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम या ऊपर के सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी ऊपर के सभी। ये सभी हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। डार्विनवाद की सबसे बड़ी कमजोरी इनमें से किसकी व्याख्या की कमी थी? ऑप्शंस हैं प्रचुर संतानोत्पत्ति, विभिन्नताएं, योग्यतम की उत्तरजीविता या जीवन का संघर्ष। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विभिन्नताएं। ये इनकी व्याख्या की सबसे बड़ी कमी थी। अगला प्रश्न देखते हैं। किस कारण एक माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती हैं? ऑप्शंस हैं अनुवांशिक विभिन्नता, वातावरण की विभिन्नता, उपर्युक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों। अनुवांशिक विभिन्नता और वातावरण की विभिन्नता, इन दोनों की वजह से माता पिता की संतानें कभी एक समान नहीं होती। अगला प्रश्न देखते हैं। फसल संयंत्र का कवक रोग निम्न में से कौन सा है? ऑप्शंस हैं आलू की पत्तियों का मुड़ना, कपास का विल्ट, चावल में तुषार, आलू में भूरी सड़ांध।
सही उत्तर है ऑप्शन डी, सॉरी सही उत्तर है ऑप्शन बी कपास में विल्ट। ये फसल संयंत्र का कवक रोग में कवक रोग है। अगला प्रश्न देखते हैं। नव डार्विनवाद के अनुसार कौन सा कारक जैव विकास के लिए जिम्मेवार है? ऑप्शंस हैं उत्परिवर्तन, लाभदायक विभिन्नताएं, संकरण या उत्परिवर्तन एवं प्राकृतिक चयन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्परिवर्तन एवं प्राकृतिक चयन। अगला प्रश्न देखते हैं। परमाणु विखंडन प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शंस हैं ईंधन बनाने में, बिजली बनाने में, ताप पैदा करने में या इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिजली बनाने में। अगले प्रश्न पे चलते हैं। हम हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? ऑप्शंस हैं चार प्रतिशत, आठ प्रतिशत, बारह प्रतिशत या सोलह प्रतिशत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चार प्रतिशत, इतनी कार्बन डाइऑक्साइड होती है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? ऑप्शंस हैं त्वचा से, वातक तंत्र से, फेफड़ों से या क्लोम से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी वातक तंत्र से, इससे ये श्वसन करते हैं। तो इसी के साथ आज के प्रश्न समाप्त होते हैं। मिलते हैं अगले पार्ट में। Thank you.